अब तो हिमाचल हो या कर्नाटका हो, जहां जहां पांव पड़े मोदी जी के, वहां Congress को बड़ा लाभ हुआ, इसलिए हम उनको अपना स्टार प्रचारक मानते हैं। स्टार प्रचारक कहना इसलिए अच्छा नहीं लगता कि झूठ बहुत बोलते हैं, थोड़ा सच बोलना शुरू कर दें तो हमारे वो सबसे अच्छे स्टार प्रचारक होंगे नरेंद्र मोदी जी। मध्य प्रदेश गए, वहां कहते हैं कि साहब Congress महिला विरोधी है, Congress महिला बिल का विरोध करती है। अरे साहब कुछ तो सोच के बोलो, महिला बिल की शुरुआत किसके वक्त हुई थी? 1989 में जब महिला बिल स्वर्गीय श्री राजीव गांधी जब प्रधानमंत्री थे, जब संसद में आया, लोकसभा में पारित हुआ, राज्यसभा में नहीं पारित हो पाया। क्यों नहीं हो पाया? वो सात लोग कौन थे जिन्होंने महिला बिल के विरोध में वोट दिया? मैं गिनाता हूं। नंबर एक अटल बिहारी वाजपेयी जी, नंबर दो लाल कृष्ण आडवाणी जी, नंबर तीन राम जेठमलानी जी, नंबर चार जसवंत सिंह जी। आप देखिए, अभी मैंने आपको चार नाम गिनाए, चारों कौन सी पार्टी के? आपकी पार्टी ने उस वक्त उन्नीस सौ नवासी में, 89 नवासी होता है, उन्नीस सौ नवासी में जब यह बिल पास हो सकता था, तब आपकी पार्टी के नेताओं ने, आपकी पार्टी के सांसदों ने राज्यसभा में यह बिल गिराया। आ जाइए अब आप 2014 में, 10 साल हो गए होने आए हैं, आपका पूर्ण बहुमत था, आपको पूरा सहयोग विपक्ष से था इस बिल पर, क्यों नहीं लाए? 10 साल आपने गंवा दिए। और अब जब आप लाए हो तब भी आप 2034, कोई कहता है दो हजार उनचालीस, 10 साल मिनिमम लगेंगे आपको इस बिल को कानून बनाने में। यह आपकी नीयत है। और उसके बाद आपकी हिम्मत देखो कि मध्य प्रदेश में खड़े होकर आप कहते हो कि Congress इसके खिलाफ है। यह आपकी हिमाकत है, ये आपकी हिम्मत है, ये आपको कैसे आती है हमें नहीं समझ में आता।